नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। यूपी में अखिलेश यादव को बहुत बड़ा झटका लगा है और सुभासपा प्रमुख ओपी राजभर जो अभी तक अनौपचारिक तौर पे मीटिंग्स में भाग ले रहे थे और NDA के प्रत्याशी द्रौपदी मुर्मू की दावत में भाग ले रहे थे, उन्होंने सुबह सुबह ऐलान कर दिया कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात के बाद मुर्मू को समर्थन देने का फैसला किया है। इसे अखिलेश को झटके के रूप में देखा जा रहा है। सुनिए वो क्या कह रहे हैं।
द्रौपदी मुर्मू जी ने कहा, उसी बात को माननीय अमित शाह जी ने भी कहा। तो अमित शाह जी ने कहा कि भाई तो प्रेस वार्ता करके आप इसका ऐलान क्यों नहीं करते हो जब आप समर्थन देने की बात करते हो और आप पिछड़े दलित वंचित की बात करते हो। जब द्रौपदी मुर्मू जी सबसे निचली पायदान की जाति व्यवस्था में सबसे निचली पायदान की आती हैं तो उनको समर्थन करो। तो मैंने कहा कि मैं तो समाजवादी पार्टी में हूं और मुझे इस बात की चिंता जरूर है कि द्रौपदी मुर्मू जी के विषय में माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी अवगत कराया और आप भी इस बात को कह रहे हैं, तो मैं जा रहा हूं और 15 तारीख को मैं प्रेस वार्ता करके इस बात का ऐलान करूंगा कि हमारी पार्टी राष्ट्रपति के चुनाव में द्रौपदी मुर्मू जी का समर्थन करती है। इस बात का ऐलान करने के लिए मैं आप लोगों को इधर बुलाया हूं।
जैसा कि आपने सुना, ओपी राजभर साफ साफ कह रहे हैं कि उन्होंने ये फैसला बहुत सोच समझ करके लिया है और उनके सभी छह विधायक द्रौपदी मुर्मू को वोट करेंगे। वो आदिवासी समाज से हैं, पिछड़ी हैं, महिला हैं, ऐसे लोगों को सपोर्ट करना ही चाहिए। साथ में ये भी नहीं छुपा रहे हैं कि उन्होंने योगी और शाह से मुलाकात के बाद ये फैसला लिया है। अब सवाल ये उठता है कि क्या उनके साथ जो अब्बास अंसारी है, माफिया डॉन मुख्तार अंसारी के बेटे जो मऊ से विधायक हैं, वो भी बीजेपी के कैंडिडेट द्रौपदी मुर्मू का समर्थन करेंगे? ओपी राजभर ने इसका भी खुलासा कर दिया कि हाँ, वो करेंगे और उनको लेकर के मुख्यमंत्री व गृह मंत्री से उनकी बात हुई थी। अब दूसरा सवाल ये उभरता है कि क्या अखिलेश यादव की पार्टी समाजवादी पार्टी और सुभासपा का गठबंधन बना रहेगा? इसे लेकर के ओपी राजभर ने कहा कि अभी तो है, अब आगे देखने वाली बात है कि क्या ये गठबंधन चलता है, क्योंकि जिस तरीके से अखिलेश यादव ने गंभीर रुख अख्तियार कर रखा है उससे लगता तो नहीं कि अब ओपी राजभर और अखिलेश यादव साथ साथ चल पाएंगे। बीजेपी के जो टारगेट है वो 2024 का चुनाव है और उसमें सुभासपा जो है फिट बैठती है, पूर्वांचल में उसका असर है। पहले वो साथ में रह चुकी है, ओपी राजभर योगी कैबिनेट में मंत्री भी रह चुके हैं, लिहाजा वो उन्हें साधने की कोशिश करेगी और अखिलेश को कमज़ोर करने के लिए जो जो कदम हो सकता है वो उठाएगी। तो आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।